Hello and welcome back everyone, मेरा नाम है आशीष और आप देख रहे हैं food order application in Angular 13 project. So guys, आज के इस प्रोजेक्ट में हम लोग देखने वाले हैं किस तरीके से एक्टिवेटेड राउट यूज़ करते हैं, किस तरीके से सर्च कंपोनेंट बनाते हैं, सर्च कंपोनेंट को पैरम्स के अकॉर्डिंग उसकी आईडी या उसके स्ट्रिंग डेटा को किस तरीके से हम सर्च करते हैं। तो इन सारी चीज़ों को आज हम सीखने वाले हैं। और साथ ही साथ एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ सीखूंगा जो कि इंटरव्यू में सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं कि वन वे डेटा बाइंडिंग और टू वे डेटा बाइंडिंग में डिफ्रेंशिएट आप आज इस वीडियो में समझ जाएंगे। ये चीज़ें मैं लास्ट में कवर करूंगा कि इन दोनों में डिफ्रेंशिएट क्या होता है अगर हम प्रोजेक्ट करते हैं तो उसके दौरान, ठीक है। तो चलो बिना टाइम वेस्ट करते हुए सबसे पहले मैं अपने प्रोजेक्ट के डेमो दिखा देता हूँ कि आज हम करने क्या वाले हैं, उसके बाद हम स्टार्ट करते हैं अपना वर्क। तो जैसा कि मैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन पे आ चुका हूँ, ठीक है, और यहाँ पे आपको दिख रहा होगा सर्च टीसी और फूड कॉर्नर, ठीक है। फूड कॉर्नर ये प्लेस होल्डर मैंने लगा के रखा है, बेसिकली एक इनपुट बॉक्स है, इसको डिजाइन करके रखा हूँ। तो यहाँ पे आप कोई भी प्रोजेक्ट सर्च करेंगे तो ईजिली सर्च होगा, ठीक है। तो चलो सपोज मुझे मीट बॉल सर्च करना है, ठीक है, जबकि हमारा दूसरा ही कंटेंट मीट बॉल है, तो हम यहाँ सिंपली टाइप करेंगे एम एम ई ए टी और लिख कर इंटर जैसे ही करेंगे वैसे ही हमें मीट बॉल का ऑप्शन दिख जाता है। यहाँ पे एक चीज़ और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ देखेंगे कि मीट बॉल लिख कर इंटर करने पे तब भी सर्च होगा और क्लिक करने पे तब भी सर्च होगा। अगर आप बाय डिफ़ॉल्ट कोई मेथड लगाते हैं अपने किसी Angular के प्रोजेक्ट में या किसी भी वेबसाइट में, ठीक है, तो ऑन चेंज, ऑन क्लिक, इन सारी चीज़ का बहुत ज़्यादा रोल होता है जावास्क्रिप्ट के कोड का, ठीक है। तो यहाँ पे हम देखने वाले हैं कैसे चेंज करेंगे तब हमारा डेटा चेंज होगा, मतलब डेटा दिखेगा, और कैसे क्लिक करेंगे तब डेटा दिखेगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने मीट सर्च किया तो मीट का जितने डेटा है वो आ गए। सपोज चलो अगर मान लो यहाँ पे मैं पिज़्ज़ा सर्च करता हूँ, आपकी बार क्लिक करके सर्च करूँगा, ठीक है। तो यहाँ पर लिखता हूँ P I double Z A, pizza पर हमारे पास थ्री डेटा है, मैंने सर्च पे क्लिक किया तो यहाँ पे थ्री पिज़्ज़ा दिख गया, तीन तरीके के पिज़्ज़ा हैं, वो तीनों तरीके के पिज़्ज़ा दिख गए, ठीक है। तो बेसिकली आज हम इसी पे वर्क करने वाले हैं। तो बिना टाइम वेस्ट करते हुए अब आपको अपने कोडिंग पार्ट में ले चलते हैं और वहाँ प्रैक्टिकल करके दिखाते हैं कि किस तरीके से सर्च कंपोनेंट बनाएंगे, एक्टिवेटेड राउट यूज़ करेंगे, पैरम्स यूज़ करेंगे, पैरम्स के थ्रू आईडी गेट करेंगे, कैसे कंपोनेंट जनरेट करेंगे, कैसे मेथड लिखेंगे, ठीक है। तो इन सारी चीज़ों पर वर्क करने वाले हैं। So let's get started.
Okay, so अपने लैपटॉप की स्क्रीन पे हम और अभी तक हमारा प्रोजेक्ट कुछ ऐसा दिख रहा है शानदार। और आज हम ऐड करने वाले हैं सर्च कंपोनेंट, जैसा कि अभी हमने पिछले बताया। और ये देखो हमारे सारे कंटेंट बहुत इजी और बहुत सिंपल तरीके से दिख रहे हैं, ठीक है। जो भी चीज़ें हैं जो पिछले वीडियो हमने डिज़ाइनिंग किया था और काफ़ी cool and look and feel बहुत अच्छा है इसका। तो चलो इसको मिनिमाइज़ कर लेते हैं अपन। सबसे पहले विजुअल को स्टूडियो कोड ओपन करते हैं और ये जो ओपन है इसको क्लोज़ कर देते हैं, जो जो भी कंपोनेंट्स ओपन है एडिटर पे, और इसको भी एक कोलैप्स करते हैं। अब सबसे पहले तो हमें करना क्या है, हमने इसको नोटपैड पे लिख रखा है adding search route in the app routing dot T S. तो इन सारे आ, मतलब सिस्टम से समझाऊंगा, एक एक पॉइंट समझाऊंगा जिससे कि आपको इजी तरीके से समझ में आ जाए, ठीक है। तो इसको मिनिमाइज़ करता हूँ। सबसे app routing module dot T S आता हूँ। सबसे पहले तो app routing dot module dot T S के अंदर सबसे पहले तो कॉमा करते हैं और curly bracket open and close. यहाँ पे पाथ देते हैं, पाथ पे पाथ को सिंगल कोट्स के अंदर लिखेंगे सर्च slash search item. Basically जो ये सर्च आइटम मैं लिख रहा हूँ, इसी पर्टिकुलर सर्च आइटम के बिहाफ में मैं डेटा को सर्च करने वाला हूँ, ठीक है। कोई भी आइटम का नेम आप लिखोगे, टाइप करोगे सर्च स्लैश करके, तो वो डेटा दिखेगा। और यहाँ कंपोनेंट पे मैं होम कंपोनेंट ऐड करूँगा, कंपोनेंट्स कोलन, उप्स, एक्चुअली मेरा सिस्टम काफ़ी स्लो चल रहा है इस समय, ठीक है, तो माइंड मत करना। यहाँ पे मैंने कंपोनेंट्स दिया, कंपोनेंट्स कोलन, यहाँ पे मैं होम कंपोनेंट्स दूंगा, ठीक है। होम कंपोनेंट, एक काम करते हैं, ऊपर कॉपी पेस्ट कर लेते हैं। अभी हमें लगता है कि पूरा इनिशलाइज नहीं हो पाया है J S and T S file, इस वजह से सजेशन नहीं दे रहा, नहीं तो मुझे सजेशन तुरंत देता है, ठीक है। सेव कर लेते हैं इसको। पहला पॉइंट हमारा क्लियर हो गया, तो इसको मैं रिमूव कर दूंगा। दूसरा point, use activated route in home component. तो होम कंपोनेंट पे अपन आएंगे और वन सेकेंड, मिनिमाइज क्यों कर दे रहा हूँ मैं, ठीक है। यहाँ मैं होम कंपोनेंट पे आ, सबसे पहले इसको दिखा देता हूँ, use activated route in home component for search item. Search item के लिए होम कंपोनेंट पे हम एक्टिवेटेड राउट यूज़ करने वाले हैं। तो एक्टिवेटेड राउट आएंगे और यहाँ टी एस फाइल में आएंगे सबसे पहले। और टी एस पे आने के बाद यहाँ पे अपन करने क्या वाले हैं कि आ, सबसे पहले तो यहाँ पे मुझे ऐड करना पड़ेगा एक्टिवेटेड राउट, ठीक है। एक्टिवेटेड राउट इंपोर्ट करेंगे, इंपोर्ट करने के बाद उसको इंजेक्ट कराएंगे अपने कंस्ट्रक्टर पे। तो यहाँ पे इंपोर्ट लिखेंगे और करली ब्रैकेट के अंदर एक्टिवेटेड राउट लिखेंगे। सजेशन आया, जैसे ही इंटर करूँगा ऑटोमेटिकली इंपोर्ट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप पे आपको करना क्या है, इस एक्टिवेटेड राउट को आपको यहाँ कंस्ट्रक्टर के अंदर प्राइवेट तरीके से इंजेक्ट कराना है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने लिखा private space router colon activated route. तो ये क्या हुआ, अब हमारा एक्टिवेटेड राउट एक्टिव हो चुका है, ठीक है। अब ये वर्क प्रॉपरली करेगा, जहाँ पे मुझे राउटिंग एक्टिवेटेड राउट की ज़रूरत होगी वहाँ पे हम इसको यूज़ कर सकते हैं। तो इस पार्ट को भी हम क्लियर कर दिए, इसको यहाँ सिलेक्ट किया और यहाँ से क्लियर कर दिए, ठीक है। नेक्स्ट है क्रिएट search component. अब सबसे पहले तो हमें search component क्रिएट करना है। उससे पहले यहाँ पे मुझे कुछ चीज़ें इंप्लीमेंट करना पड़ेगा पैरम्स के भी यहाँ पे। तो यहाँ पे लिखूंगा directly this dot router dot params, क्योंकि पैरम्स के भी यहाँ पे हमें डेटा चाहिए। तो पैरम्स डॉट इसको SUBSCRIBE कर लूँगा मैं, SUBSCRIBE, और यहाँ पैरम्स को भी, पैरम्स को मैं क्या करूँगा एरो बैक के साथ दिस, अब एरो बैक के साथ अब दिस डॉट जो ये हमारा फूड है, फूड्स है, इस फूड में हम सारे डेटा, जो भी डेटा हमारा लोअर केस या अपर केस में सर्च किया जाएगा उसके यहाँ हम गैदर करने वाले हैं। तो उससे पहले लिखेंगे params dot सर्च आइटम। आपको यहाँ पे एक चीज़ बता दूँ, Angular 13 का नया चीज़ है, पैरम्स के साथ अगर कोई भी डेटा आप स्ट्रिंग में सर्च करना चाहते हैं तो आपको एरर देगा अगर ऐसे डायरेक्टली लिख देंगे तो। अभी इसको मैं लास्ट में क्लियर करूँगा इस पॉइंट को। बेसिकली आप ये वीडियो बनाते बनाते ही मैंने सीखा है इसको, तो मैं आपको बताते चल रहा हूँ, ठीक है। अभी तक ऐसा कुछ नहीं था, आप यूज कर सकते थे, बट देखो यहाँ पे एरर प्रॉपरली दिख रहा है, ठीक है। तो इसको हम बाद में देखेंगे। देखो property search item come to index, uh, signature something कुछ मैसेज दे रहा था, ठीक है। इसको हम लास्ट में भी कवर कर लेंगे। तो अब यहाँ करना क्या है, दिस डॉट फूड्स इस जो हमारा फूड्स है इज इक्वल टू इस फूड में क्या करूँगा, ये वाली वैल्यू सर्च कराऊंगा जो हमने यहाँ पे टाइप कर रहा हूँ। दिस डॉट फूड, एक फूड नाम का, one second sorry, this dot F S dot get all method. अब इसको हम क्या करेंगे, फिल्टर करेंगे। जो एफ एस मतलब होता है हमारा फूड सर्विस, फूड सर्विस के अंदर गेट ऑल मेथड है, उसके अंदर हम फिल्टरिंग कर रहे हैं। फिल्टरिंग में हम क्या करेंगे, फूड नाम को सर्च करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे इसको पहले रिमूव करते हैं, यहाँ पे लिखते हैं food, food and arrow back this, नहीं फूड्स नहीं, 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 वन सेकेंड, कुछ एरर है आई थिंक, ये नहीं, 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 यहाँ पे फूड एरो बैक के साथ आई थिंक दिस नहीं लगेगा, नहीं, यहाँ पर लगेगा food dot name dot to lower case, ठीक है। एक्चुअली क्या हो रहा है कि एक तरीके का मैं नया एक फूड ले रहा हूँ, उस फूड में इस एरो बैक के साथ फूड का नेम, नेम के साथ लोअर बैक, लोअर केस के साथ मैं सर्च कराऊंगा। और एक चीज़ और ध्यान देना, लोअर केस ही सर्च करेगा, ज़रूरी तो थोड़ी है, वो पहला कैरेक्टर अपर केस भी कर सकता है। तो मैं यहाँ इंक्लूड के साथ यूज कर ले रहा हूँ, इंक्लूड। अब इंक्लूड क्या करूँगा, मैं अपने ओरिजिनल वाले जो हमारा डेटा है उसके साथ इंक्लूड कराऊंगा। तो जो हमारा पैरम्स के अंदर आ रहा है सर्च आइटम या सर्च का डेटा, उसको भी हम लोअर केस में ही करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा params dot search item dot to lower case, lower suggestion क्यों नहीं आ रहा, आना चाहिए था यहाँ पे भी सजेशन, आई थिंक कुछ तो इशू है, एक बार let me check one second. Include फिर से लिखते हैं पैरम्स कि कोई कहीं कोई एक वैल्यू अगर एक भी पॉइंट गलत हो जाता है ना तो यहाँ पे प्रॉब्लम ये होती है, एरर तुरंत आता है, ठीक है। Params dot search item dot to lower case, ये देखो आ गया, ठीक है। अब इसको कर sorry parenthesis open and close and that's it, इसको क्लोज कर देना है। अब देखो ये हमारा एरर दे रहा है, ठीक है। मैं चाहूँ तो इसको क्विक फिक्स कर सकता हूँ यहीं से। ये क्या करेगा, इसको बनाना ब्रैकेट के अंदर सिंगल स्ट्रिंग में डाल देगा, क्योंकि ये स्ट्रिंग की ही वैल्यू है। कोई भी चीज़ सर्च करूँगा तो स्ट्रिंग में ही सर्च करूँगा। देखो यहाँ मैं करके आपको अभी दिखाता हूँ, लेकिन आपको ये दिखाना चाहता था कि इस तरीके का अगर एरर आपको भी आएगा तो आप उसको फाइंड आउट कर लेना, ठीक है। अभी रुको, इसको मैं पहले एल्स वाले कंडीशन पर मैं इसको पुट कर देता हूँ। यहाँ पर आया, इंटर किया, एल्स, और एल्स वाले सेक्शन पे हमारा क्या चलेगा, ये वाला डेटा चलेगा, this dot foods is equal के ऑल सर्विस ऑल डेटा को सर्च कर लेगा, ठीक है। फूड सर्विस के अंदर जो गेट ऑल मेथड है उसके अंदर सारे डेटा है तो सर्च हो जाएगा, ठीक। अब देखो यहाँ पे एरर दिखाएगा अभी, देखो एरर दिखाने लगा कंसोल पे। अब अपन क्या करेंगे, यहाँ क्विक फिक्स पे आएंगे। चाहे आप एक एक डेटा को ऐसे कर लो, सिंग, अ, बनाना ब्रैकेट के अंदर सिंगल स्ट्रिंग के अंदर इसको डाल दो, सिंगल कोट के अंदर, इसको भी उसी तरीके से आप कर सकते हो यहाँ पे, क्योंकि फिक्स पे आओ और use element access for something करके सेव कर सकते हो, ठीक है। या तो आप कंट्रोल जेड करो, इस पे आओ, क्विक फिक्स पे आओ, ऑल एलिमेंट को अंडरस्टैंड करवा दो, ठीक है। तो ये देखो ऑल एलिमेंट ऑटोमेटिकली उसी तरीके से हो गया, सेव कर लो। सेव करने के बाद अब आउटपुट आपको इसको दिखाता हूँ। जैसे यहाँ local host four two double zero run है, स्लैश यहाँ पे लिखते हैं हम search slash meat ball, meat ball data search कर रहे हैं, देखते हैं आता है कि नहीं। बूम, देखो डेटा हमारा आ गया, ठीक है। चलो आ, याद करो जो मैंने app routing module dot T S में किया था, सर्च के बाद हम डेटा डाल रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे चिकन नाम से सर्च करते हैं तो देखो चिकन सूप आ रहा है प्रॉपरली, एक एक चीज़ दिख रहा है, प्राइस, ये सारी चीज़, सारा डेटा, मतलब पूरा कार्ड की वैल्यू आ रही है उस वाले जो भी चीज़ हम सर्च कर रहे हैं नेम से, ठीक है। तो आई होप कि ये सारी चीज़ें आपको बहुत लिटिल बिट तरीके से समझ में आ रही होगी। तो अब कवर करने वाले हैं क्रिएट सर्च कंपोनेंट। तो चलो इसको भी मिनिमाइज करते हैं, कंसोल पे आते हैं और यहाँ सिंपली कमांड टाइप करते हैं N G G G for generate, C for component और सर्च लिख कर एंटर करते हैं और कुछ सेकंड वेट करते हैं। उसके बाद हमारा ये सर्च कंपोनेंट कम्प्लीटली तैयार हो जाएगा। सर्च कंपोनेंट में आपको बता दूं चार फाइलें कंटेंट्स होगी, ऐप मॉड्यूल डॉट टी एस को अपडेट कर देगा, ठीक है। अच्छा, जब मैं बोलता हूँ ऐप मॉड्यूल डॉट टी एस को अपडेट कर देगा तो उसका मतलब यही होता है कि ऐप मॉड्यूल डॉट टी एस में इस फाइल को इंपोर्ट कर देगा ऑटोमेटिकली, ठीक है। बता देगा कि हाँ ये वाला सेक्शन, ये वाला कंपोनेंट यूज़ करने लायक है, ठीक है। तो यहाँ पे अब सर्च कंपोनेंट के पहले यहाँ पे आते हैं search component dot H T M L पे, और एक सेकेंड, मिनिमाइज क्यों हो रहे हो भाई, इसको पहले मैं क्लोज़ करता हूँ, ठीक है। Add search item property, search item की प्रॉपर्टी को सबसे पहले मैं ऐड करता हूँ, ठीक है। तो सर्च आइटम की प्रॉपर्टी के लिए सबसे पहले मुझे टी एस पे जाना पड़ेगा, तो मैं टी एस पे आता हूँ और यहाँ पर सर्च आइटम को इनिशियलाइज करूँगा स्ट्रिंग टाइप का, colon string is equal by default value मैं इसकी कुछ भी नहीं रखूँगा, ठीक है, नल रखूँगा या अनडिफाइंड समझ लो, इसमें मतलब कुछ भी मैंने डिफाइन नहीं किया कि ये है क्या, ठीक है, बाय डिफ़ॉल्ट कुछ भी नहीं है। तो मैं इसको सेव करा। अब search dot component dot H T M L पे आता हूँ, यहाँ एक छोटा सा डिव बनाता हूँ। डिव के अंदर मैं इनपुट टैग लेता हूँ इनपुट टैग, और इनपुट लिख के जैसे इंटर करूँगा ऑटोमेटिकली इनपुट टैग लग जाएगा। और यहाँ पर सबसे पहले मुझे प्लेस होल्डर डालना है, तो प्लेस होल्डर डालने के लिए यहाँ पे सिंपली हम प्लेस होल्डर यूज़ करेंगे और प्लेस होल्डर के बाद यहाँ पे सर्च फूड फ्रॉम टीसी एक इमोजी लगाएंगे एंड फूड कॉर्नर, जो मैं आउटपुट में दिखाया हूँ एक्चुअली वही चीज़ कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे फूड कॉर्नर किया, अब वन सेकेंड कॉर्नर, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे एक, एक एट्रीब्यूट और ऐड करता हूँ वैल्यू नाम से। वैल्यू को मैं यहाँ पे वन वे डेटा बाइंडिंग दे रहा हूँ, आप लोग ध्यान देना, वन वे डेटा बाइंडिंग कर रहा हूँ। और इस चीज़ का मैं डिफ्रेंशिएट करने को बोला था, तो इस चीज़ को डिफ्रेंशिएट करूँगा। यहाँ पे मैंने लिखा सर्च आइटम और सेव कर दिया, ठीक है। सेव करने के बाद चेक करते हैं, अभी यहाँ पे आपको कुछ भी आउटपुट नहीं दिखेगा, ठीक है, क्योंकि आपका सर्च बॉक्स अभी आया ही नहीं है। सर्च बॉक्स आप कहाँ लगाए, कहीं यूज़ ही नहीं किया, सिर्फ कंपोनेंट आपने बनाया है, राउटिंग दे दिया है, पर उसको एक्चुअल तरीके से यूज़ ही हम नहीं कर रहे हैं, तो उसको यूज़ करना ही है, यूज़ भी कर लेंगे हम अभी, ठीक है। उसके लिए बहुत ज़्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं। यहाँ पे सबसे पहले मैं एक बटन भी ऐड कर देता हूँ, लिखता हूँ सर्च फूड, ठीक है, सर्च फूड। हालांकि ज़रूरी नहीं इतना बड़ा नाम लिखने की, मैं सर्च अकेले लिखूंगा बाद में, फिलहाल आपको दिखाने के लिए मैं इसमें लिख दे रहा हूँ सर्च फूड। अब अपन क्या करेंगे, इस टी एस का सिलेक्टर से वन सेकेंड, उससे पहले मैं यहाँ पे एक काम कर लेता हूँ। यहाँ पे भी मुझे एक्टिवेटेड राउट की बहुत ज़रूरत है, ठीक है। बिना एक्टिवेटेड राउट के मैं डेटा को सर्च ही नहीं करा पाऊँगा ना, इस डेटा इस कंपोनेंट से उस कंपोनेंट पे। तो यहाँ पे मैंने एक्टिवेटेड राउट इंपोर्ट किया और यहाँ पे भी मैं राउटर राउट कोलन एक्टिवेटेड राउट, ठीक है, सेव कर दिया। अब उसके बाद एक काम करते हैं, यहाँ पर ये चीज़ें हो गई हमारी, और उसके बाद यहाँ पे लिखते हैं this dot route dot params. यहाँ पे भी डेटा को हम सब्सक्राइब करने वाले हैं, डॉट सब्सक्राइब पेरेंथेसिस के अंदर फिर से again params arrow back function के साथ params curly bracket open and close, और after this this dot search item is equal to this dot, नहीं दिस नहीं, पैरम्स डॉट, ठीक है, पैरम्स डॉट सर्च आइटम, ठीक है। बस इतना सा आपको करना था। अब इसको उसी तरीके से आपको फिर से सेट करना है। देखो जैसे मैंने बताया था, इसको मैंने यहाँ पे सेट किया, सेव किया। अब आपका, आपका यहाँ पे सारी चीज़ें सब सेट हैं, ठीक है। तो ये ऐड सर्च आइटम प्रॉपर्टी ये भी क्लियर कर दो एक, क्योंकि ये हो गया है, और ये भी पॉइंट हो गया हमारा add search text input box, ठीक है। अब बचा है activated route for showing URL by search item. तो यूआरएल पे भी मुझे आपको दिखाना है, तो अभी, अभी आपको यूआरएल पे दिखा दूंगा, वो तो अभी मैंने आपको दिखा भी चुका हूँ। तो इसको प्रॉपरली वर्क करने के लिए काम करते हैं। इस सिलेक्टर को सबसे पहले हम कॉपी करते हैं और सिलेक्टर को कॉपी करने के बाद अपने होम कंपोनेंट डॉट एच टी एम एल पे आते हैं और यहाँ पे जहाँ पे यू एल टैग स्टार्ट किया हूँ, इस यू एल टैग के ऊपर हम एज ए टैग इसको पेस्ट करते हैं, ठीक है। यहाँ पे आया, मैंने इसको पेस्ट करा और इसको सिलेक्ट करके यहाँ पे टैग लगा दूंगा, ठीक है। टैग के साथ इसको बाद उसके बाद इसको क्लोज़ भी करना पड़ेगा हमको, क्लोज़ कर दिए, सेव कर दिए। अब आपको दिखाते हैं सर्च बटन आ जाएगा, यहाँ पे सर्च का इनपुट बॉक्स आएगा, सर्च का बटन भी आएगा। तो मैंने सेव किया, अब देखो ये टॉप पर दिख रहा है आपको अनडिफाइंड बाय डिफ़ॉल्ट आ रहा है, क्योंकि मैंने बाय डिफ़ॉल्ट अनडिफाइंड ही रखा है तो इसलिए यहाँ पे अनडिफाइंड आ रहा है। अभी यहाँ पे आप कुछ भी लिखोगे कुछ भी एक्शन परफॉर्म नहीं होगा, क्योंकि हमने ऐसा कुछ किया ही नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ भी करोगे यहाँ से कुछ नहीं होगा आपको। तो मैं आपको सिर्फ एक दिखा रहा हूँ कि कितने पर्सपेक्टिव हो सकते हैं किसी भी प्रॉब्लम या किसी भी प्रोग्राम को सॉल्व करने के, ठीक है। अगर आप अपने तरीके से करेंगे तो सब कुछ हो जाएगा। तो इसको मिनिमाइज़ करते हैं अपन सबसे पहले, ठीक है। और उसके बाद हम आते हैं टी एस पार्ट पे, अपने सर्च कहाँ गया, कहाँ गया, ये रहा सर्च कंपोनेंट, और सर्च कंपोनेंट का टी एस ये रहा, ठीक है। यहाँ पे कंडीशन देते हैं, इफ़ अगर हमारा पैरम्स डॉट सर्च आइटम है तब हमें ये चीज़ दिखाओ, ठीक है। सर्च आइटम ये रहा, ठीक है। और यहाँ पे भी हम उसको एक्सेस करने के लिए दे देते हैं, सेव कर देते हैं। अब एक बार आपको आउटपुट दिखाते हैं। आउटपुट में एक सबसे शानदार चीज़ कि अनडिफाइंड आपका हट गया, ठीक है। बाय डिफ़ॉल्ट अनडिफाइंड नहीं आएगा, लेकिन जब हम राउ यू आर एल पे जाके यहाँ पे slash search slash meatball search करेंगे तो आपको देखो यहाँ पे सबसे अच्छी चीज़ की यहाँ पे आपको मीट बॉल लिखा हुआ मिलेगा, ठीक है। ऑटोमेटिकली मैं सर्च कर रहा हूँ यू यू आर एल बार पे, लेकिन आपको मिल रहा है इनपुट बॉक्स पे, ठीक है। तो ये वैल्यू जो मैंने वैल्यू दिया था वन वे डेटा बाइंडिंग में वो दिखा रहा है, लेकिन मुझे यहाँ टू वे डेटा बाइंडिंग करना है कि इनपुट बॉक्स में मैं करूँ और यू आर एल पे दिखे, ठीक है। तो उसको भी अभी देख लेते हैं यहाँ पे। तो इसको फ़िलहाल रिमूव करते हैं, क्रिएट सर्च मेथड। तो यहाँ पे एक सर्च मेथड बनाते हैं। तो मैंने यहाँ टाइप किया search parenthesis open and close, इसको भी वॉइड टाइप का ही दूंगा मैं, जैसे कि हमारा एन जी ऑन इनिट है, void curly bracket open and close. अभी इस पर मैं कुछ नहीं लिखने वाला यहाँ पे। और इसको अपन एक काम करते हैं, यहाँ पे सबसे पहले मैं यूज़ कर लेता हूँ राउटर को, ठीक है। बाय डिफ़ॉल्ट राउटर को भी हम यहाँ पे यूज़ करेंगे क्योंकि मुझे राउटर के थ्रू हमें डेटा लेना है सारा। तो मैं यहाँ पे राउटर लिखता हूँ और यहाँ पे इंजेक्ट भी करूँगा राउटर के भी यहाँ पे ही। तो ये क्या आ जा रहा है, बार बार माउस ले जाता, अरे हद है यार, ठीक है। कॉमा करते हैं और यहाँ पे लिखते हैं private space router colon router, ठीक है। ये हो गया हमारा सही।
हाँ, ये क्या आ रहा है, एरर क्यों दे रहा है? राउटर है यहाँ पे, ठीक है। अरे यार यहाँ पे राउटर होगा भाई, ठीक है, सेव है, ओके। अब ये हमारा एरर दूर हो चुका है और इसको सेव कर लेता हूँ एक बार। सेव करने के बाद अगेन फिर से आप इसको भी रिमूव कर देता हूँ। वन वे बाइंडिंग प्रॉब्लम मैं बता दिया। अब हम इसको टू वे डेटा बाइंडिंग के साथ करेंगे। टू वे डेटा बाइंडिंग को यूज़ करने के लिए मैं आपको बता दूँ, यहाँ पे क्या एरर आ रहा है यार, बार बार एरर ही आएगा क्या? Okay, unwanted space I think है, इसकी वजह से कुछ एरर आ रहा है। इसको हटाता हूँ, सेव करता हूँ एक बार फिर से, हट गया, ठीक है, ओके। तो मैं आपको बता दूं, two way data binding use करने के लिए हम एनजी मॉडल का यूज़ करेंगे। एनजी मॉडल हमेशा आप लोग याद रखना कि ये, अ, फॉर्म्स मॉड्यूल के अंदर होता है। फॉर्म्स मॉड्यूल बाय डिफ़ॉल्ट नहीं आता है, उसको आपको इंपोर्ट कराना पड़ता है, ठीक है। तो ये रहा हमारा वन वे डेटा बाइंडिंग का एग्जाम्पल। अब अपन क्या करेंगे, two way data binding use करने वाले हैं। इसको पहले फॉर्मेट डॉक्यूमेंट करते हैं। क्या हुआ भैया, हो जाओ फॉर्मेट डॉक्यूमेंट, इतना आगे क्यों चौड़ी आए जा रहे हो यार। एक काम करते हैं, इसको वर्ड रैप करते हैं तो आ जाएगा नीचे, ठीक है। तो वर्ड रैप किया मैंने, ठीक है, आ गया डेटा। तो ये रहा हमारा वन वे डेटा बाइंडिंग। अब हमें यहीं पे two way data binding use करना है, तो इसको मैं रिमूव करता हूँ। अपन यूज़ करेंगे two way data binding with the help of N G model, ठीक है। तो यहाँ पे हम एन जी मॉडल यूज़ करेंगे। एन जी मॉडल के लिए मैंने बताया फॉर्म्स मॉड्यूल को इंपोर्ट करना इंपॉर्टेंट है ऐप मॉड्यूल में, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने एक काम करता हूँ, ऐप मॉड्यूल डॉट टी एस पे आता हूँ और यहाँ पे हमने ऑलरेडी इंपोर्ट कर रखा है फॉर्म्स मॉड्यूल को। आप लोग देख लो, यहाँ पे आप लोग को इंपोर्ट करना है फॉर्म्स मॉड्यूल, और फॉर्म्स मॉड्यूल किसके अंदर है, at the rate Angular slash forms के अंदर, ठीक है। तो हमारे में ऑलरेडी इंपोर्ट है, मैं स्टार्टिंग में ही कर देता हूँ इन सारी चीज़ों को। तो अब अपन यहाँ पे आते हैं और सबसे पहले तो एक काम करते हैं, इसको यहाँ से हटाते हैं। यहाँ सबसे पहले बनाना ब्रैकेट यूज़ करते हैं, बड़ा ब्रैकेट, उसके अंदर small bracket, parenthesis, N G model is equal to search item, ठीक है। अब सेव कर लेते हैं। सेव करने के बाद अब एक बार चेक कर लेते हैं कि क्या दिख रहा है यहाँ। ये तो बाय डिफ़ॉल्ट पुराना कंटेंट है हमारा। एक बार फिर से रिलोड हो जाए, रिलोड तो होगा सेम पेज ही। तो यहाँ पे चलो, अभी तो यहाँ पे भी हमने सर्च वगैरह कुछ लगाया नहीं, तो यहाँ पे लिखने का हमें कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। अभी यहाँ पे आप कुछ भी लिखोगे तब भी नहीं होगा, क्योंकि सर्च मेथड तो हमने फायर ही नहीं किया है, तो कैसे बाइंडिंग यूज होगा। अभी मैं यूआरएल के भी यहाँ पे ही वर्क कर रहा हूँ। तो अब एक काम करते हैं कि इन सारी चीज़ों को लीव करते हैं। ये हमारा हो गया डन। अब आते हैं using router putting search item into URL, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, अपने मेथड को राइट करेंगे। तो मेथड, मेथड को राइट करने के लिए सिंपली हमें करना क्या है, कंडीशन चेक करनी है, if this dot search item, अगर सर्च आइटम है हमारा तो फिर क्या करो कि, अ, This dot router dot navigate by URL, और यूआरएल हम कहाँ पास करा रहे हैं, स्लैश सर्च स्लैश, ठीक है। तो लिखेंगे सिंगल कोट में स्लैश सर्च स्लैश और इसको प्लस सिंबल के साथ कनेक्ट करेंगे इसके डेटा को, और यहाँ पे सिंपली टाइप करेंगे दिस डॉट सर्च आइटम, ठीक है, सेव कर देंगे। अब आपको दिखाते हैं, और ये वाला मेथड को हमें पहले कॉल करना पड़ेगा। कॉल कहाँ करेंगे, बटन पे करेंगे, ठीक है। तो एक काम करते हैं, आपको बटन पे कॉल करने से पहले आ, सबसे पहले आउटपुट में दिखा देता हूँ एक बार, ठीक है। अभी आउटपुट आप देख लो, आउटपुट में कुछ ऐसा है पर जो कि अननेसेसरी है। तो हम एक काम करते हैं, यहाँ पर क्लिक मेथड के साथ, सॉरी क्लिक इवेंट के साथ मैं यहाँ पे सर्च मेथड को कॉल कर लेता हूँ, ठीक है। क्लिक इवेंट के साथ सर्च मेथड को मैंने कॉल किया। अब मैं कुछ भी सर्च करूँगा तो आपको दिखाऊँगा। मैं इनपुट बॉक्स पे लिखूँगा और फायर यूआरएल पे ऑटोमेटिकली चेंज होगा। मैंने यहाँ लिखा पिज़्ज़ा और सर्च क्लिक किया, देखो तीन डेटा मुझे दिख रहे हैं और यूआरएल पे भी पिज़्ज़ा दिख रहा है। यहाँ पे मैं लिखता हूँ बर्गर, तो यहाँ पे एक बर्गर आ गया, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ chicken, C H I C K E N, chicken लिख रहा हूँ, तो यहाँ पे चिकन सूप आना चाहिए, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे चिकन लिखा, सर्च किया, तो यहाँ पे चिकन सूप आ रहा है। तो सारी चीज़ें प्रॉपरली वर्क कर रही हैं। देखो यूआरएल भी चेंज हो रहा है, मैं इनपुट बॉक्स पे लिख रहा हूँ तो बाय डिफ़ॉल्ट होम पेज पे हमारा सर्च कंटेंट भी दिख रहा है। अगर यहाँ पे भी अब चलो मैं एक काम करता हूँ, आपको कुछ सर्च करके दिखाई देता हूँ। तो यहाँ पे मैं सर्च कर रहा हूँ फ्राइड, ठीक है, फ्राइड पोटैटोज हमने डाला है, तो यहाँ लिख के सर्च करता हूँ, देखो फ्राइड पोटैटोज आ रहा है, बहुत शानदार है। और ये सारी चीज़ें सारी चीज़ें प्रॉपरली वर्क कर रही हैं। तो ये चीज़ तो हो गया। अब हमें देखना है कि अगर हम कुछ भी लिख के इंटर क्लिक करें तो चेंज हो, तो उसके लिए हमें चेंज इवेंट कॉल करना पड़ेगा और चेंज इवेंट पे भी हमें सर्च मेथड ही कॉल करना है। तो अभी तक क्या है, माउस से बार बार सर्च पे क्लिक करके सर्च कर रहे थे। अब क्या है, कंटेंट डायरेक्ट लिखूंगा और इंटर करूंगा, ऑटोमेटिकली सर्च होगा। तो मैं यहाँ पे माउस को होल्ड रखता हूँ, यहाँ पे एक बार क्लिक करके होल्ड कर दिया माउस, देखो माउस टच नहीं करूँगा मैंने, मुझे यहाँ लिखना है मीट, ठीक है, M E A T meat लिख के इंटर किया, देखो ऑटोमेटिकली आ गया। फिर से माउस हटा के यहाँ से चिकन लिखूँगा, लिख के इंटर करूँगा, देखो चिकन नाम से, इस नाम से कुछ नहीं है। और फ्राइड सर्च करता हूँ, इंटर किया, फ्राइड पोटैटोज आ गया। तो हमारा इंटर बटन और माउस बटन दोनों वर्क कर रहा है और प्रॉपरली यहाँ पे हमारा डेटा सारे के सारे रिट्राइव हो रहे हैं। तो अगर अभी इसमें इन सारी चीज़ों में कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप हमें कमेंट में ज़रूर बता दीजिए। सो आई होप कि इन सारी चीज़ों को आपको समझ में आया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और इसकी डिज़ाइनिंग करेंगे सी एस एस के साथ। तो तब तक के लिए bye bye, keep practice, keep coding, take care.